और बड़ी ख़बर आ रही है जहां मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के साथ कॉंग्रेस की बैठक, बैठक में बोर्ड, निगम, आयो के खाली पदों को जल्द भरने पर सहमाती बनी है लोगसभाद चुराफ को लेकर भी चर्चा हुई है वही बैठक में कॉंग्रेस प्रभारी गुलाम एम्मद मीर भी रह मौझूद, प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष, राजेश थाकूर, विधायक दलकिरीता, आलमगीर आलम, ज्यमें महासची विनोट पांडे ये सभी शामिल हुए वही बैठक की बाद कॉंग्रेस प्रभारी का बयान खाली पड़े पदों को जल्द भर लिया जाएगा, ये कभी भी घोशित किया जा सकता है, लोकसभाद चुनाव में गटभंदन का लक्ष मजबूती से चुनाव लड़ने का है, सीटों की संख्या को बड़ा मुद्दा सीटों की संख्या कोई बड़ा मुद्दा नहीं है, जो जहां मजबूत है, जीत सकता है, वो मैदान में होगा और हमारे सायोगी विपिन फोन लाइन पर जुड़ गया हमारे साथ, विपिन देखे, ये बैठक होई है, सीन चमपई सोरेन के साथ, जहां सभी जो मौजूद रहे है, राजेश ठाकूर और कॉंग्रस के साथ ये जो बैठक होई है, क्या कुछ इसमें हुआ है? जहारकन कॉंग्रेस के प्रभारी गुलाम एहमद मेर ने मुक्च मंतरी के साथ बैठक की है, और इस बैठक में राजेश ठाकूर और चमपई सोरेन के साथ, जो बैठक होई है, इसमें कॉंग्रेस प्रदेश साथ राजेश ठाकूर, विदायक दल के नेता, अलंगीर आलम जेमें के महाताची विनुत पांडे मौजूद है, और इस बैठक में जो राजे में खाली पड़े बोर्ड निगा मायोग के रिक्त पद हैं, उनमें जल्द राजनितिक निप्टियों करने के साथ जो आगामी लोग सभा के चुनाओ हैं, उसको लेकर जो सीट को की गोशना करनी है कि कौन सा दल की सीट पर लड़ेगा और कितनी मजबूती से सयुक्त चुनाओी प्रचार होगी इन तमाम विस्यों को लेकर आज ये बैठक हुई है जारकन कॉंग्रेस के प्रभारी और मुखे मंतरी चमपाई सोरें के साथ जारकन मंतराले में तकरीबन तक ये बैठक हुई है इस बैठक में आने वाले तमाम जो चुनाओं के साथ महत्पून विस्यों पर सार्थक चर्चा हुई है और जारकन कॉंग्रेस के इंचार्ज ने भी इस बात को लेकर आस्वास्त किया कि जो खाली पड़े बोड़ निगमायों के पक्ड़ हैं वह जल्द ही भढ़ हुई सूरेन के साथ जहां लोग सवा चुनाओं को लेकर भी चर्चा हुई और तमाम चर्चे हुई रितियों को भढ़ने के लिए पदों को भढ़ने के लिए बैठक में कॉंग्रेस प्रभारी गुलाम एहमद मीर भी मौजूद रहे वही प्रदेश रद्यक्ष राजेश थाकुर भी मौजूद रहे और इस बैठक में बोड़ निगमायों के खाली पदों को जल्द भढ़ने पर सहमती वनी है बता दे लोक सभाच चुनाव को लेकर भी इसमें चर्चा होई है करी 45 मिन तक ये बैठक चली है जहां सभी मौजूद रहे आलमगीर आलम राजरी शाको प्रभारी कॉंग्रेस प्रभारी गुलाम एहमद मीर तमाम जो है वो मौजूद रहे बैठक में बोर्ड निगम के खाली को बहरने पर सहमती बनी है आपको बता दे कि कॉंग्रेस के साथ ये सियन चंपाई सोरेन की बैठक जहां कॉंग्रेस के प्रदेश प्रभारी गुलाम एहमद बीर और प्रदेश राजरी श्ठाकोर आलमगीर आलम तमाम जोनीता है वो मौजूद रहे लोगसभा चुराव की तैयारियों पुले कर भीस में चार्चा हुई दो तीन दिन से ताई हो रहा था आपस में बैठक मर किनी कारणू की वज़े से उनका फील्ड विजिट भी था कल भी हमारी बैठक होनी ज़रूरी थी बर काफी लेट आये थे फिर लेस्टेशर पार्टी की मीटिंग थी नहीं हो पाया था तो आज का ताई हुआ था कि तीन बैजे हम लोग आपस में थोड़ा चर्चा करेंगे जो पासिबल है उसको निपाए पर अब यह नहीं कह सकते हैं कि एक दिन में हो दो दिन में है बट उनके नजर में है कोई नहीं सरकार चलनी का नाम होता है चलती रहे तो सरकार है तो इसलिए कुछ चार साल बहुत काम हुआ है सबसे बड़ी बात है कि जनहित के काम के लिए सरकार बनती है तो उसमें हमें काफी सैट्सफेक्शन है कि जो जारखन परदेश की सरकार ने, कॉलेशन सरकार ने काम किये हैं प्रो पीपल, प्रो पूर, उन्होंने सबसे पिश्रे पाइदान पर बैठने वाले लोगों के लिए ज्यादा सोच दिया है, ज्यादा काम किया है